Jharkhand सरकार वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस और चौबीस का budget शुक्रवार को तीन मार्च झारखंड विधानसभा में पेश करेगी। बता दें कि झारखंड सरकार ने budget बनाने से पहले ऐप के माध्यम से राज्य की जनता से सलाह भी मांगी थी। budget को लेकर झारखंड की जनता को काफी उम्मीदें हैं। उम्मीद जताई जा रही है कि इस बार के budget में कनेक्टिविटी, शिक्षा, स्वास्थ्य, गरीब किसान के विकास पर जोर दिया जाएगा। भाजपा के बोकारो विधायक और झारखंड विधानसभा के मुख्य सचेतक विपक्षी दल बिरंची नारायण ने कहा है कि हेमंत सोरेन सरकार द्वारा पेश होने वाले budget जनता के साथ एक छलावा और केवल झूठ का पुलिंदा साबित होने वाला है। भाजपा विधायक ने कहा कि पिछले तीन सालों के budget को देख लीजिए, budget के नाम पर जनता को छला गया है।
का budget आ रहा है, क्या एक्सपेक्ट करते हैं budget से?
कोई एक्सपेक्ट नहीं करता हूं, क्योंकि ये सरकार निकम्मी है, ये सरकार फेल है, विजन लेस है। पिछली बार तो लाया था एक लाख एक हजार करोड़ का budget, क्या हुआ? साठ प्रतिशत भी राशि खर्च नहीं कर पाए। विभागवार बताऊंगा, कृषि में तेरह परसेंट खर्च किया। आप महकमा देखिए ना, स्वास्थ्य में इतना पैसा दिया, क्या हुआ हाल? हालत खराब है। इस सरकार से इस सरकार से किसी भी प्रकार की अपेक्षा करना सूरज को दीपक दिखाने के समान है। इसलिए कोई अपेक्षा सरकार से नहीं है। सरकार जितनी जल्दी जाए कम है, जब जितनी जल्दी जाए उतना ही राज्य की जनता का भला होने वाला।
सरकार को कोई budget के लिए नसीहत?
भ्रष्टाचार पर लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं आप लोग।
मैंने कहा कि अपेक्षा तो कुछ भी नहीं है, लेकिन नसीहत यही है कि आम जनता का ध्यान रखे और जो भ्रष्टाचार का दीमक चाट रहा है, जो साठ परसेंट राशि आपने खर्च किए हैं उसमें आधे से ज्यादा पैसे भ्रष्टाचारियों की जेब में चले गए हैं, उन चूहों को पिंजड़ों में कैद करने का काम करें।
वहीं congress के प्रदेश महासचिव सह प्रवक्ता राकेश सिन्हा ने कहा है कि हमारी सरकार जनता के लिए प्रतिबद्ध है। हमारी सरकार राज्य की जनता के लिए है और ये budget राज्य की जनता के लिए लाभकारी होगा।
देखिए, आज राज्य का budget है और सरकार संवेदनशील है। ये स्वाभाविक तौर पे जब सरकारें संवेदनशील होती है तो जो आम budget होता है वो निम्न वर्गीय, मध्यम वर्गीय परिवार के साथ साथ रेहड़ी, ठमचा, खोचा वाले लोगों के लिए भी वो budget बनता है। और हमारी सरकार पूरी तरह संवेदनशील है और ये राज्य के विकास के लिए ये budget तैयार होगा। राज्य के विकास में इस budget का योगदान होगा। व्यापारियों के हितों की बात होगी, किसानों के हितों की बात होगी, महिलाओं के हितों की बात होगी, युवाओं के हितों की बात होगी। क्योंकि हम हमारा कोई आ, मित्र नहीं है जो पूंजीपति है, तो जब हमारा कोई पूंजीपति मित्र नहीं है तो हम स्वाभाविक तौर पे राज्य की आवाम के लिए हम budget तैयार करेंगे। हम पूंजीपतियों को ध्यान में रख के budget तैयार नहीं करेंगे। तो हमारा budget, राज्य का budget राज्य को एक विकास की ओर लेकर के जाने का एक मुकम्मल प्रयास होगा और हमें लगता है कि budget से आम जनमानस के जीवन में थोड़ी राहत भी महसूस होगी।
वहीं राज्य की प्रमुख विपक्षी भाजपा ने कहा है कि इस बार का budget ढकोसला होगा, सरकार सिर्फ अपने हित के लिए सोचेगी, सरकार के इस budget से उम्मीद करना बेकार है।
आम budget आ रहा है, एक महिला विधायक हैं, प्रतिनिधि हैं, महिलाओं के लिए क्या कुछ होना चाहिए इस budget में?
सबसे पहले तो माननीय मुख्यमंत्री जी, हम उनको ये कहना चाहेंगे कि ये budget भी जो लाए है ये भी एक ढकोसला का पुलिंदा वो लाने वाले हैं, इसलिए कि उनका जो भी अभी तक वक्तव्य है उसे आपने देखा होगा, आज वो क्या बोलते और कल क्या बोलते उसमें कोई अंतर ही नहीं रह जाता है। आप पिछले सत्र का देख लीजिए, उन्होंने कहा कि जब हम आगे करेंगे युवाओं को रोजगार देंगे वरना हम संन्यास लेंगे। माननीय मुख्यमंत्री जी को हम सन्यासी रूप में देखना चाहते हैं। अगर आपने कहा है तो उसे करके दिखाइए, लोगों को बेरोजगारी भत्ता देंगे।
अच्छा, महिला सुरक्षा के लिए क्या, महिला सुरक्षा के लिए क्या सोचती हैं कि इस budget में क्या होना चाहिए?
आप देखिए नहीं देखिए होंगे कि पूरे देश का सर्वे में jharkhand सबसे नंबर वन में है। अब आप पूछिए कि नंबर वन किस में है, तो सबसे ज्यादा आज jharkhand की महिलाओं, jharkhand की बेटियां, jharkhand की माताएं बहनें आज शोषित हुई हैं, उसमें आज jharkhand नंबर वन में है। आप क्या उम्मीद करते हैं कि budget में वो एक जादू की छड़ी घुमाएंगे और महिलाओं की सुरक्षा प्रदान करेंगे? ये कभी नहीं करने वाले।
अच्छा, नसीहत क्या दीजिएगा सरकार को कि क्या करना चाहिए?
नसीहत तो हम यही देते आ रहे हैं कि पिछली सरकार के बारे जो आप बात बोलते हैं, अगर आप पिछली सरकार के कामों को सिर्फ बढ़ा दें तो आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं। यही मेरा नसीहत।
माने budget जो है वो झूठ का पुलिंदा साबित होगा,
निश्चित रूप से आप तीन बार का देख लिए ना, ये तो तीसरा budget पेश होने जा रहा है। ये सरकार क्या की है लोग अच्छी तरह से जान रहे हैं। jharkhand की जनता को मालूम है कि किस प्रकार से ये सरकार सिर्फ और सिर्फ लोगों को दिग्भ्रमित करती है, लोगों को बरगलाती है, लोगों को खूब मीठे मीठे बोली में।
लेकिन अब तक का सबसे बड़ी रा-, राशि होगी इस budget में।
आपको कल बता देंगे कितनी राशि खर्च हुई है और कितना ये budget लाने जा रहा है।
वहीं ncp विधायक कमलेश सिंह ने कहा है कि आज राज्य की जनता खुश नहीं है, किसान भी हर बार सुखाड़ की मार झेल रहा है, शिक्षा स्वास्थ्य का भी वही हाल है। इस बार के budget से उम्मीदें हैं कि सरकार इनके लिए कुछ अच्छा करे।
budget ऐसी होनी चाहिए जिससे jharkhand प्रदेश का चहुमुखी विकास हो। किसानों की जो स्थिति है आपसे छुपी हुई नहीं है, आए दिन बराबर अकाल का सामना करना पड़ता है। इसलिए जो भी योजना हो, जो अधूरे योजना है उसको पूरा करने की सबसे पहले प्राथमिकता है।
कि जो योजना को पूरा कर देने से किसानों के चेहरे पर जो दुख होता है वह खुशी में बदल जाए। बहुत ऐसी योजनाएं हैं जो कि बनकर अधूरा पड़ा है और उस पर कार्रवाई नहीं हो रही है, उसको करने की ज़रूरत है। छात्रों की भविष्य को देखना है कि छात्र का भी जो है पढ़ाई में जितना हो सकते हो सकता है सरकार budget पर उन लोग को लाभ दे।
तो क्या उम्मीद करते हैं सर, कल का जो budget होगा वो jharkhand के लिए क्या ऐतिहासिक हो पाएगा?
होना चाहिए, उम्मीद है कि होना चाहिए। आप देख रहे हैं कि नौजवानों की बेरोजगारी चरम सीमा पर है। budget में सभी मुद्दों पर गहराई से सोचकर budget कल देना चाहिए। हमें उम्मीद है कि jharkhand के विकास के लिए यह budget होगा।
आपने वित्त मंत्री को कुछ अपने तरफ से सुझाव दिया था budget को लेकर?
देखिए, हर कोई चाहता है कि हमारा स्टेट विकास के रास्ते पर जाए और माननीय मंत्री रामेश्वर उरांव जी बहुत ही अनुभवी मंत्री हैं और मेरे ख्याल से उनका उनके द्वारा बनाया गया budget मेरे ख्याल से अच्छा होगा।
वहीं jharkhand चैम्बर ऑफ कॉमर्स के महासचिव डॉक्टर अभिषेक कुमार रामाधीन ने budget से उम्मीद जताते हुए कहा कि ये budget jharkhand के लिए मील का पत्थर साबित होगा। jharkhand में उद्योग को कैसे बढ़ाया जाए, वहीं ट्राइबल सोसाइटी को आगे बढ़ाने की जरूरत है। बंद पड़े खदानों को फिर से शुरू करने की जरूरत है।
नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर अभिषेक कुमार रामाधीन, महासचिव jharkhand चैम्बर ऑफ कॉमर्स। तो जो budget आने वाला है उससे हमारे चैम्बर की बहुत उम्मीदें हैं। आ, हमें उम्मीद है कि यह budget बहुत कुछ करेगा राज्य के विकास के लिए। और आज के दिन में जो हमारी पर कैपिटा इनकम, जो jharkhand की अगर बात करें तो पूरे देश की पर कैपिटा इनकम से लगभग आधी के आसपास में, तो उसको बहुत तेजी से हम लोग आगे बढ़ा पाएंगे। हमें यह पूरी उम्मीद है कि यह जो नया budget है उससे उद्योग, व्यापार एवं निवेश को बहुत बढ़ावा मिलेगा। राज्य में नए नए डेवलपमेंट्स होंगे और शिक्षा और हेल्थ में भी budget का आवंटन बढ़ाया जाए, क्योंकि वो की स्टोन्स एरियाज हैं। जैसे जो बंद पड़े खाद्यान्न है, खदान जो है, उनको खोला जाए। पूरे जिले में जिलेवार तरीके से ट्राइबल डेवलपमेंट कमेटी का गठन करना भी हम लोगों ने मांग करी थी। और हर एक जिले में औद्योगिक क्षेत्र का गठन भी हम लोगों ने डिमांड करी थी। तो हमें ये सरकार से उम्मीद है कि हमारी बातों को माना जाएगा और jharkhand में उद्योग, व्यापार एवं निवेश को बहुत बढ़ावा दिया जाएगा और ये budget एक माइलस्टोन साबित होगा इसके लिए। धन्यवाद।
वहीं पेश होने वाले budget को लेकर jharkhand के चिकित्सक सह I M A Jharkhand के महासचिव डॉक्टर प्रदीप सिंह ने कहा कि budget में स्वास्थ्य को लेकर जो अंशदान होता है वो बेहद कम होता है। jharkhand में स्वास्थ्य के क्षेत्र में budget को बढ़ाने की जरूरत है।
budget आ रहा है, एक डॉक्टर के नाते क्या एक्सपेक्ट करते हैं, budget में क्या कुछ होना चाहिए, चिकित्सकों के लिए क्या होना चाहिए?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि कल जो jharkhand का स्वास्थ्य का जो budget आ रहा है उसमें जहाँ तक स्वास्थ्य का सेक्टर है तो कोविड ने ये लोगों को बहुत अच्छी तरह से समझाया, जो उनका मैसेज था कोविड के समय में कि हेल्थ जो है अब उसको प्रायोरिटी पे रखने की ज़रूरत है। लेकिन आज के डेट में भी हमारा जो है budget का जो प्रावधान है, अंशदान है स्वास्थ्य के लिए बहुत कम है, तो वो ज़्यादा होना चाहिए। दूसरा, इंफ्रास्ट्रक्चर जो हमारा है, जो पेरिफेरी तक है, हमारे रिम्स है, मेडिकल कॉलेजेस है, उन उनमें बेहतर करने के लिए budget में उसका प्रावधान होना चाहिए। डॉक्टरों की बहुत कमी है, क्योंकि बहुत पहले एक बहुत बड़े नेता ने जो jharkhand के ही थे, वो एक अस्पताल के उद्घाटन में गए थे तो बड़े दिखाया गया कि सर ऐसा बिल्डिंग बनाया है, तो उन्होंने कहा कि देखो अस्पताल को अस्पताल रहने तो ताजमहल की ज़रूरत नहीं है, यहाँ इंस्ट्रूमेंट डॉक्टरों और पैरामेडिक्स और जो स्टाफ है उनकी ज़रूरत है। तो वो मेरा भी वही कहना है कि ये बहुत ज़रूरी बात उन्होंने कही थी कि उस उस पर, क्योंकि आज डॉक्टरों की कमी है, पैरामेडिक्स की कमी है, तो वो उनका पद सृजन सृजन कर और मैक्सिमम जो आज बहुत ज़्यादा डब्ल्यू एच ओ का प्रावधान है एक हज़ार पे एक, तो उस अनुपात में हम लोग बहुत पीछे हैं। तो ये सब सारी सारी चीज़ है, और भी मेडिकल कॉलेज खोलने की ज़रूरत है,
ज़्यादा से ज़्यादा स्वास्थ्य विभाग को budget मिलना चाहिए।
बिल्कुल मिलना चाहिए, क्योंकि अब अगर अगर हम लोग नहीं चेते तो आप कोविड में इस बात को देख लिए कि हेल्थ से ज़्यादा इम्पोर्टेंट सेक्टर कोई नहीं, क्योंकि ये डायरेक्ट लोगों के जान से की सुरक्षा से जुड़ा हुआ मामला है।
ये सब सुनकर आसानी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि सरकार जब तीन मार्च को अपना budget पेश करेगी तो विधानसभा का क्या नजारा होने वाला है। हालांकि राजनीतिक दलों की बात को छोड़ दिया जाए तो चैम्बर ऑफ कॉमर्स और I M A की मांगें बिल्कुल जायज हैं, क्योंकि jharkhand में वर्तमान में बंद पड़ी खदानें और उद्योगों का शुरू करना सरकार की प्राथमिकता होना चाहिए। इसके साथ ही प्रदेश की स्वास्थ्य व्यवस्था का हाल भी किसी से छुपा नहीं है। लेकिन अब देखना ये होगा कि सोरेन सरकार इन सब बातों पर कितना गौर करती है। budget से लोगों के लिए क्या निकलता है ये तो तीन मार्च को सामने आ जाएगा।